हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम, स्वागत करती हूं आपका अपने किचन में एक नए वीडियो के साथ में। तो आज हम बनाएंगे Matar Paneer की रेसिपी, जो कि बहुत ही एक फ़ेमस रेसिपी है और सभी को ये खाने में बहुत ही पसंद आती है। बच्चे हों या बड़े, सभी इसे बहुत चाव से खाते हैं। तो आप गर्मा गर्म रोटी, पूरी, पराठे या स्टीम राइस के साथ इसे खाइए, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Matar Paneer की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर का इस्तेमाल किया है और मैंने यहाँ पे एक कटोरी हरे मटर लिए। ये हरे मटर बिल्कुल ताज़े हैं और पनीर को मैंने यहाँ पे क्यूब शेप में काट लिया है। Matar Paneer की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन प्याज को स्लाइसेस में काट लिया, दो टमाटर को भी मैंने यहाँ पे स्लाइसेस में काट और दो अदरक का टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है और यहाँ पे नौ से दस मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं। सबसे पहले पैन में हम डालेंगे चार चम्मच के मुताबिक ऑयल। फिर हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज। फिर हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन की कलियाँ भी। प्याज को हम यहाँ पे सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। प्याज यहाँ पे थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है तो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर को हम यहाँ पे प्याज के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। टमाटर भी यहाँ पे प्याज के साथ थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे तेल, क्योंकि हमें यहाँ पे पनीर को फ्राई करना है। तेल में हम डाल देंगे पनीर को। पनीर को हमें यहाँ पे ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस थोड़ा सा ही फ्राई करना है, जिससे कि पनीर जो है वो हमारा सॉफ्ट रहे और जले नहीं। पनीर को हमने यहाँ पे फ्राई कर लिया है तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे और दूसरे बैच को भी ठीक इसी तरीके से हम पनीर के फ्राई कर लेंगे। सारे पनीर को मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। बचे हुए तेल में डालेंगे हम कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे लिया है मैंने पाँच लौंग, चार हरी इलायची, एक चम्मच जीरा, दो सूखी मिर्च और दो तेजपत्ता। सबसे पहले तेल में हम डालेंगे जीरा। जीरा जब हमारा यहाँ पे थोड़ा सा चटक जाएगा, फिर हम इसमें सभी खड़े मसाले डाल देंगे। जीरा यहाँ पे चटक चुका है तो अभी हम इसमें सभी खड़े मसाले डाल देंगे। अभी हम यहाँ पे गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। लो फ्लेम पे हम यहाँ पे मसाले को थोड़ा सा भून लेंगे। मसाला यहाँ पे थोड़ा सा पक चुका है तो अभी हम इसमें डाल देंगे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन के बनाए हुए पेस्ट को।
सभी चीज़ों को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। मसाला यहाँ पे कढ़ाई में चिपके नहीं, इसके लिए हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो मैंने जिस कटोरे में पेस्ट बना करके रखा था उसी कटोरे में थोड़ा सा पानी डाल करके अभी हम इसे मसाले में डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम यहाँ पे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। मसाला यहाँ पे काफ़ी ड्राई हो चुका है, सूख चुका है, तो अभी हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के मुताबिक कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को भी हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे क्रीम। तो यहाँ पे मैंने घर का ही फ्रेश क्रीम यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने क्रीम को चार चम्मच के मुताबिक डाला है। क्रीम को हम यहाँ पे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीम को यहाँ पे मैंने मसाले में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे हरे मटर। मटर डालने के बाद हम मटर को भी मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। फिर हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए पनीर। पनीर को भी हम यहाँ पे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे Matar Paneer को ढक करके दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर Matar Paneer को चेक करेंगे। Matar Paneer से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है और Matar Paneer यहाँ पे बन के भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे बारीक टुकड़ों में कटे हुए धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद Matar Paneer को हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। Matar Paneer की सब्ज़ी बन के यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। गर्मा गर्म Matar Paneer की सब्ज़ी को मैंने यहाँ पे सर्व कर दिया। आप लोग देख सकते हैं ये कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। आप एक रोटी की जगह चार रोटी ज़रूर खा लेंगे। तो अगर आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट में बताइएगा वीडियो कैसा लगा और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।